Hello guys, welcome back on my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे से होंगे और हम भी बहुत अच्छे से हैं। और कल के व्लॉग में आपने देखा था कि मैं बिल्कुल रेडी शेडी होके market के लिए जा रही थी और बट आपने, मैंने वो व्लॉग लेंदी होने के कारण मैंने उसको आधा ही पोस्ट किया था और आधा मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और ये भी मंडे का ही व्लॉग है, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ शेयर नहीं कर पाई थी मैं उसमें, लेकिन आज मैं आपके साथ बहुत कुछ शेयर करने वाली हूँ। और आज मैं बताया आपको, मतलब इसमें बिल्कुल भी एडिटिंग कुछ भी नहीं करूँगी, बिल्कुल भी कट तो लगाऊँगी नहीं मैं। आपको पूरा रास्ता मैं दिखाने वाली हूँ कि मेरे घर से बाज़ार जो मैं जाती हूँ वो रास्ता मैं आपको दिखाने वाली हूँ, ठीक है। तो अगर आप देखना चाहते हो मेरे घर से बाज़ार तक का रास्ता तो प्लीज़ जुड़े रहना पूरे व्लॉग में मेरे साथ। और व्लॉग पसंद आए तो लाइक भी छापना, और कुछ ज़्यादा पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। और शेयर करना, और फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। तो ये हमारे घर से मतलब बाज़ार जाने का रास्ता है और एक रास्ता और है, बट मैं आपके साथ सेकंड रास्ता शेयर कर रही हूँ। तो देखना आज मैं बाज़ार में कहाँ कहाँ जाती हूँ, क्या क्या लेती हूँ, तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और ज़्यादा रश नहीं रहा तो मैं आपके साथ डैम श्योर मैं शेयर करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम रास्ते में ही हैं और काफ़ी अभी यहाँ पर मैं हूँ, तो यहाँ पर मैं यही आप लोग से कह रही थी कि अभी मैं आप लोग को काफ़ी कुछ दिखा चुकी हूँ, मतलब रास्ता अभी मैं आपको काफ़ी दिखा चुकी हूँ, ठीक है। तो बस अभी हम ज़्यादा दूर नहीं हैं अपने घर से, घर से हम ये मान लीजिए डेढ़ किलोमीटर के आसपास होंगे हम, ठीक है, डेढ़ दो किलोमीटर के आसपास होंगे, इससे ज़्यादा दूर नहीं है। तो बस, और यहाँ पे देखो मेरे बाल बाइक में बैठते ही आराम से सारे के सारे सूख गए। तो इस तरह से जब हेलमेट लगाती हूँ तो मैं क्लचर बहुत ही कम लगाती हूँ, कल आप लोगों को मैंने बता ही दिया है। तो अच्छा, मुझे एक चीज़ मैं आपके साथ इसलिए भी रास्ता शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। देखिए हमारा जयपुर कितना खूबसूरत है और मुझे जयपुर की जो सबसे अच्छी खासियत है वो है कि यहाँ की रोड ना बहुत मतलब चौड़ी चौड़ी हैं, बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी हैं, क्या बोलते हैं इसको मुझे नहीं पता, लेकिन जो मेरे हिसाब से अगर मैं बोलूँ तो रोड बहुत चौड़ी है, ठीक है, जिसके कारण मतलब बहुत ही कम ट्रैफिक मिलता है। ऐसा कभी नहीं होता कि बहुत रश में फंस गए, घर जाने में दो घंटे लग रहे हैं, ऐसा कभी नहीं होता। पाँच दस मिनट में हम जिसको जहाँ जाना होता है हम पहुँच जाते हैं। रोड इतनी चौड़ी चौड़ी है, ऐसा लगता है कि हम किसी मतलब वैसे होता ना अब्रॉड में, ऐसा लगता है मुझे। तो अभी फाइनली बात करते करते हम पहुँच चुके हैं market, हमारी मेन market. तो यहाँ पर पता है क्या है, जयपुर में ना market है जो वो ग्यारह बजे के आसपास या ग्यारह बजे के बाद वो खुलती है, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले मैं आ चुकी हूँ, यस आप देख सकते हैं पूजन सामग्री की shop में आ गई हूँ और यहाँ मुझे कुछ चाहिए मंदिर के लिए और काफ़ी दिनों से मैं सोचती थी लेकिन हर बार आती थी और भूल जाती थी, ऐसी चली जाती थी। तो आप देख रहे हो इस बारी मैं चिट बना के आई हूँ, बाकायदा एक पर्ची लेकर आई हूँ, उसमें मैंने सब कुछ लिख के रखा है। आ, मुझे यहाँ के लिए मंदिर से मतलब जो पूजन सामग्री से जो मिलता है ना सामान, वहाँ से क्या लेना है और क्या क्या लेना है, ये सब लिख रखा है। और यहाँ पर मैं अंकल जी से कुछ और पूछ रही हूँ और अंकल जी मुझे कुछ और ही दिखा रहे हैं, जो कि इट्स वेरी कॉमन, जो हर दुकानदार को ऐसा होता है। तो अभी मैं आ चुकी हूँ, जो सामान मुझे वहाँ से लेना था पूजा का वो मैंने ले लिया है अपने मंदिर के लिए आई I mean mean. और अब मैं आ चुकी हूँ कॉस्मेटिक के shop में और ये यहाँ पे ना बहुत अच्छी चीज़ें मिलती हैं गाइस, मैं सच बता रही हूँ। और मैंने तो जब भी यहाँ से कुछ लिया है तो ब्रांडेड लिया है, नॉन ब्रांड मैंने नहीं लिया है। तो मुझे I think ऐसा लगता है कि यहाँ पर केवल ब्रांड वाली चीज़ें ही मिलती हैं और नॉन ब्रांड भी होगा लेकिन मैंने कभी ट्राई नहीं किया। और यहाँ से मुझे कॉस्मेटिक का ढेर सारा आइटम चाहिए तो मैं वही लेने आई हूँ। और ये shop में मैं पता है कब से आ रही हूँ, जब से मैं आई हूँ जयपुर में शादी करके तब से मैं आ रही हूँ, ठीक है। आप ये मान लो 2014 से कंटिन्यू मैं आ रही हूँ और मैं किसी shop में जाती ही नहीं हूँ। अगर मुझे कॉस्मेटिक का एक लिपस्टिक भी चाहिए होता है तो मैं यहीं आती हूँ, क्योंकि यहाँ पर मतलब हर एक मतलब आपको वैरायटीज़ मिल जाएगी, ब्रांड मिल जाएंगे, तो मुझे यहाँ आना अच्छा लगता है और एक ही बार में मुझे पसंद आ जाता है। ज़्यादा चिक चिक बाजी नहीं करनी पड़ती और मुझे shop में जाके चिक चिक करो मुझे पसंद नहीं है, ठीक है। जो मैं अपनी पसंद बताती हूँ, ब्रांड बताती हूँ, वो खट से मुझे मिल जाता है। तो कस्टमर को यही चाहिए, ज़्यादा वेट नहीं करना और चीज़ें फट से मिल जाना, तो और इससे ज़्यादा क्या बेस्ट और बेटर। और अच्छा यहाँ पे क्या है, इनकी इस shop के ऊपर भी एक shop है जहाँ पे केवल कपड़े वगैरह मिलते हैं। तो मैं पहले नाइटी वगैरह जो भी होता है, नाइट वियर होता है, मैं ऊपर से ले लेती थी, इसी shop के ऊपर से। तो ये देखो बैंगल्स वगैरह बहुत अच्छे अच्छे सामान है गाइस। जो लोग जयपुर में रहते हैं तो वो तो आराम से पहचान गए होंगे कि मैं कहाँ की बात कर रही हूँ। बहुत अच्छी shop है, हर चीज़ बहुत अच्छी मिलती है और मुझे जो जो चीज़ चाहिए थी मैंने केवल एक बार बोला और मुझे वो चीज़ें मिल गई, तुरंत ही मिल गई, ठीक है। और मैंने ब्रांडेड चीज़ें ही ली हैं और देखती हूँ घर जाके आपके साथ शेयर कर पाती हूँ कि नहीं कर पाती हूँ। आपको पता ही है मैं सुबह से निकली हूँ और इस ब्लॉग के ऑलरेडी मैंने मतलब दो पार्ट बना दिए हैं और मैं तीसरा पार्ट नहीं बनाना चाहती। तो देखते हैं अभी और मैं क्या क्या लेती हूँ तो ये तो मैं आपको बाद में ही बताऊँगी, ठीक है। यहाँ shop में इतनी बातें नहीं हो सकती, तो वो मुझे दिखा रही थी। और अभी यहाँ पर हम बाज़ार से बिल्कुल बाहर आ गए हैं बिल्कुल, और वहाँ मैंने नहीं कुछ शूट किया क्योंकि बहुत ज़्यादा रश था और इसकी वजह से। अभी मुझे लेना है पानी की मटकी, ठीक है, मटकी लेनी है तो चलिए चलते हैं, मटकी लेते हैं। और जैसी मैं सोच रही हूँ मुझे वैसी मटकी चाहिए, अगर नहीं मिली तो मैं नहीं लूँगी, लेकिन लूँगी तो वही लूँगी जो मैंने सोच रखी है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं और बस थोड़ी दूरी पे आ जाएगी मटकी की दुकान, तो नहीं ऐसी खुले में मिलती है। अच्छा यहाँ पे देखो इतना अच्छा लग रहा था ना, कबूतर पूरे अंदर बैठे हुए हैं। अच्छा ये सर्किल है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक ना लड़का बैठ के हाथों में दाना लिया हुआ है, उसको क्या बोलते हैं, बाजरा, हाथों में लेकर वो अपने, देखो ये देखिए आप लोग, यहाँ हाथ में लेकर वो लड़का ऐसे खिला रहा है और वो कबूतर ना हाथ से खा रहे हैं, उसके हाथ से खा रहे हैं। तो यहाँ पतिदेव जी मुझे बोल रहे थे तुम जाओ अपने हाथों से खिलाओ, मैंने कहा नहीं मुझे डर लगता है, मैंने कभी ऐसे खिलाया नहीं। और ये सीन तो मुझे मतलब मैं इस सीन के लिए रुकी थी। फिर हम यहाँ से निकल गए हैं। और अच्छा मटकी की शॉप में मतलब वो बाहर ही लगाई होती, कोई शॉप नहीं होती है, तो बस वहाँ मटकी देखी और मुझे पसंद नहीं आई, जैसी मुझे चाहिए थी वैसी मुझे नहीं मिली, सब मतलब ऐसी थी नॉर्मल कॉमन से थी, तो मैंने नहीं ली, ठीक है। फिर बाद में आके देख लूँगी कभी। तो अभी हम चलते हैं सीधे घर और घर जाके आपको बताती हूँ मैंने क्या लिया क्या नहीं लिया।
गाइस सो मैं आ चुकी हूँ घर और अभी बज रहा है एक। और बाहर पता है क्या है ना, धूप तो है, ठीक है, धूप थी, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा था कि धूप मतलब चुभ रही थी, ऐसा नहीं हो रहा था। और क्योंकि कल बारिश हुई है, सारा दिन बारिश हुई थी कल, तो हवा जो चल रही थी वो ठंड थी, मतलब ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, धूप का इतना पता नहीं चला। और एक बज गए हैं और देखो मैंने लिपस्टिक वगैरह कॉस्मेटिक का कुछ सामान लिया है और इसमें से मुझे जो मेरे पसंद की थी मैंने वो ली है लिपस्टिक। मैंने देखी थी ना मेकअप का सामान, तो कॉस्मेटिक सामान कुछ देखा है वो लिया है। तो पतिदेव जी आए थे वापस, मतलब मुझे घर उन्होंने छोड़ा और फिर वापस चले गए हैं। और उसके बाद अब मुझे बनाना है लंच, क्योंकि आप लोगों को पता है ग्यारह बजे मैं गई थी सुबह, तो मैंने लंच नहीं बनाया और अभी बनाना है लंच। और मैं सोच रही हूँ कि वेज बिरयानी बना लेती हूँ, फटाफट से जल्दी बन जाएगी वेज बिरयानी। और देखती हूँ रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर पाती हूँ कि नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि ये व्लॉग बहुत लेंदी हो रहा है, तो सोच रही हूँ इसका एंड यहीं कर देती हूँ और दूसरा व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और मैं थक जाती हूँ, पता नहीं क्यों, मैं कहीं से भी आती हूँ मैं थक जाती हूँ। और मैं जैसे गई थी मैं वैसे ही आई हूँ, मैंने रास्ते में भी कुछ नहीं खाया पिया। इतनी जिद कर रहे थे पतिदेव जी, वो पपाया जूस पी लो, मैंगो शेक पी लो, ये वो, तो मैंने कहा ये सब नहीं पीऊँगी, अगर गन्ने का जूस कहीं मिला तो वो ज़रूर पी लूँगी, लेकिन गन्ने का जूस कहीं नहीं मिला। तो मैंने कहा अब घर चलते हैं सीधे।
और मैं क्या है ना कि अभी तक मैंने पानी भी नहीं पिया है तो मैं पानी पी लेती हूँ, प्यास बहुत तेज़ लग रही है, ठंडा पानी पीती हूँ और फिर ड्रेस चेंज करती हूँ, हाथ मुँह धोती हूँ, सीधे किचन में जाती हूँ और बनाती हूँ वेज बिरयानी। तो वेज बिरयानी का मसाला मेरे पास है, बाकी रेसिपी शेयर नहीं कर पाऊँगी, टाइम मतलब व्लॉग बहुत लेंथी हो जाएगा। और हाँ, अगर आपने यहाँ तक के व्लॉग देख लिया है, मतलब आप स्टार्टिंग से देखते देखते अगर यहाँ तक आ मतलब आप स्टार्टिंग से व्लॉग देखते देखते यहाँ तक आ गए हैं तो इसके लिए आपको दिल से मैं शुक्रिया अदा करती हूँ, ढेर सारा शुक्रिया दिल से गाइज़। और अच्छा लगता है आप लोग सपोर्ट करते हैं, बहुत अच्छा लगता है, प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं जिनको पढ़ के दिल खुश हो जाता है। तो प्लीज़ आपको अगर आज का व्लॉग भी पसंद आया है, थोड़ा मोड़ा जो भी पसंद आया है, तो प्लीज़ लाइक छापना, लाइक छापना बिल्कुल भी मत भूलना और कमेंट करके बताना कैसा लगा, क्या चीज़ अच्छी लगी, क्या चीज़ नहीं अच्छी लगी, जो भी जैसा भी आपको लगा है वो बताना और शेयर करना और सब्सक्राइब कर लेना। अगर पहली बार आए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, ठीक है। और मैं क्या-क्या चीज़ें लेकर आई हूँ market से, तो मैं बहुत थक चुकी हूँ, ये मैं अभी आपको दिखा ही नहीं सकती मैं क्या-क्या चीज़ लाई हूँ। और हालांकि मैं बैठ के गई हूँ, बैठ के ही आई हूँ, लेकिन मैं फिर भी पता नहीं क्यों मैं थक जाती हूँ। तो मैंने सब्जियों में तो पतिदेव जी कहते सब्ज़ी ले लो, मैंने सब्जियाँ ली नहीं है क्योंकि सब्जियाँ आई रखी हुई हैं, बस मैंने कैरी बोलते हैं जिसको, वो कच्चे आम का मैं बनाऊंगी गलका। इससे पहले वाले व्लॉग में आपके साथ शेयर किया था ना, वो पूरा ख़त्म हो चुका है, वो नंदिता को इतना पसंद आया, वो पूरा ख़त्म हो गया है। तो कच्चे आम लिए हैं, बाकी मैंने कॉस्मेटिक और सामान लिया है, ठीक है। और दिखाऊंगी आपको किसी और ब्लॉग में दिखा दूंगी। और मैंने क्या लिया है, और हाँ मैंने कुछ पूजा का सामान लिया है और दिखा दूंगी आपको किसी और ब्लॉग में, ठीक है। आज के ब्लॉग में तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है क्योंकि मैं थक बहुत गई हूँ, तो बहुत बार बोल दिया होगा शायद मैंने थक गई हूँ थक गई हूँ, तो आप बोर मत हो जाना, ठीक है। देखो जो चीज़ें होती हैं वही तो बोलेंगे ना, जैसा फील करते हैं वही तो बताएंगे, और ज़्यादा फील करते हैं तो ज़्यादा बार बता दे बता देते हैं आपको। तो चलिए गाइज़ अभी देर हो जाएगी क्योंकि एक बज रहा है और मैं फटाफट से वेज बिरयानी बनाऊँ और पानी पी लूँ, उसके बाद वेज बिरयानी बनाने की तैयारी करती हूँ। तो चलिए आज के ब्लॉग का मैं यहीं पे एंड कर देती हूँ और आपसे मिलती हूँ अपने अच्छे से प्यारे से किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all guys, bye bye.